बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, एट क्लास आज हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज साइंस का लेक्चर नंबर सिक्स है, सेवनटीन जुलाई 2020 आज की डेट है। यूनिट सिक्स कर रहे हैं हम, पेज 88 करेंगे और इसके साथ पेज 90 करेंगे। टॉपिक हमारा जो आज हमने डिस्कस करनी है चीज़ों को, वो प्रॉपर्टीज़ ऑफ साल्ट्स हैं फाइव से लेकर सेवन तक, क्योंकि पहले भी हम बाकी प्रॉपर्टीज़ कर चुके हैं। इसके अलावा uses of salt in industries, यानी कि सनतों के अंदर किस तरह से साल्ट का इस्तेमाल किया जाता है, ये हम स्टडी करेंगे। प्रॉपर्टीज़ ऑफ साल्ट से आज हम बाकायदा आगाज़ करेंगे। Release of carbon dioxide first property की हम हेडिंग बनाएंगे, वो इसलिए क्योंकि इस प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो खारिज खारिज होती है। फर्स्टली हमारे पास नंबर फाइव पर प्रॉपर्टी है carbonates and bicarbonate react with acid to liberate carbon dioxide gas. इसमें देखें कार्बोनेट्स क्या होते हैं, नीचे हमारे पास नज़र आ रहा है सी ओ थ्री टू नेगेटिव। तो ऐसे कंपाउंड्स जिनमें C O three negative two negative ion होता है, ऐसे कंपाउंड्स को हम कार्बोनेट्स कहते हैं। जबकि बाई कार्बोनेट्स क्या होते हैं, ऐसे कंपाउंड जिसमें ये जो कार्बोनेट है, ठीक है, इसके साथ एच भी लगाता है, H C O three one negative, ठीक है। तो ऐसे कंपाउंड जिसमें H C O three one negative होता है, ऐसे कंपाउंड्स को बाई कार्बोनेट्स कहते हैं। तो ये बेसिकली साल्ट्स हैं, ठीक है, कार्बोनेट्स और बाई कार्बोनेट साल्ट्स हैं जो रिएक्ट कर रहे हैं एसिड्स के साथ, ठीक है। और इस प्रोसेस में क्या रिलीज़ हो रहा है, लिबरेट कर रहा है ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस। लिबरेट का मतलब होता है रिमूव करना, निकालना, खारिज करना, रिलीज़ करना, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम रिएक्शन देखें तो क्या हो रहा है, सोडियम कार्बोनेट यानी कि N A two C O three react कर रहा है टू एच सी एल के साथ, यानी कि दो मालिक्यूल एच सी एल के हैं, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के। और इस प्रोसेस में बन क्या रहा है, ये चीज़ें बन रही हैं, एन ए सी एल बन रहा है, साथ में एच टू ओ वाटर बन रहा है और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो रिलीज़ हो रही है, ठीक है। तो ओवरऑल हमारे पास क्या हो गया कि कार्बोनेट्स और बाइकार्बोनेट के जो साल्ट हैं, यानी कि नमक जो है वो रिएक्ट करते हैं एसिड के साथ और वो क्या बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो बनाते हैं। अगली जो प्रॉपर्टी है वो है हमारे पास प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन। और इस प्रॉपर्टी को हम हेडिंग प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन की इसलिए दे रहे हैं क्योंकि इस प्रोसेस में प्रेसिपिटेट बनते हैं, ठीक है। उर्दू में इनको हम रसूब, रे सीन वाओ बे रसूब बोलते हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं कि प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन कैसे होती है और क्या।
Number six, when salts of heavy metals react with alkalis, precipitate of heavy metals hydroxide are formed in the reaction. ठीक है, इसमें क्या होता है, हैवी मेटल्स, हैवी मेटल्स कौन सी होती हैं? ठीक है, मेटल्स को हमने सिक्स क्लास में स्टडी किया हुआ है कि कुछ ख़ास एलिमेंट होते हैं जिनकी अपनी ख़ास प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ठीक है, जैसे लोहा एक मेटल है, तो हैवी मेटल्स बेसिकली जो है वो मेटल्स होती हैं जिनका अटोमिक नंबर यानी कि उनके न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स की तादाद जो है वो ज़्यादा होती है। ठीक है, तो वो मेटल्स जिनका अटोमिक नंबर ज़्यादा होता है तो उनकी बात कर रहा है। हैवी मेटल्स के साल्ट्स, ठीक है, यानी कि साल्ट्स का बेसिकली हमें डिस्कस करना है। जैसे यहाँ पर F E C L two है, सी एल थ्री है हमारे पास, यानी कि आयरन ट्राई क्लोराइड या आयरन क्लोराइड, और साइंटिफिकली लें तो फेरिक क्लोराइड। ठीक है, तो फेरिक क्लोराइड में एफ ई यानी कि जो आयरन है, लोहा है, वो एक हैवी मेटल है। ठीक है, तो हैवी मेटल्स के साथ जो है वो अल्कलीज के साथ रिएक्ट करते हैं। ठीक है, अल्कलीज बेसिकली क्या है, वाटर सॉल्युबल बेसिस हैं। तो ये दोनों यानी कि साल्ट और अल्कलीज आपस में जब रिएक्ट करते हैं तो precipitate of heavy metal hydroxide are form. तो इनके रिएक्ट करने से हैवी मेटल्स के प्रेसिपिटेट बनते हैं हाइड्रोक्साइड की फॉर्म में। हाइड्रोक्साइड का मीन होता है ओ एच नेगेटिव। जैसे यहाँ पे हम देखें क्या बन गया है, F E O H thrice या ओ एच थ्री। ठीक है, तो इसको बोल रहे हैं हम फेरिक हाइड्रोक्साइड। ठीक है, ओ एच इसमें है ना, तो ये हाइड्रोक्साइड है हमारे पास। ठीक है, तो इन दोनों के रिएक्ट करने से यानी कि साल्ट ऑफ हैवी मेटल्स के और अल्कलीज के रिएक्ट करने से हैवी मेटल्स के हाइड्रोक्साइड जो है वो बनते हैं, और किस फॉर्म में बनते हैं, वो प्रेसिपिटेट की फॉर्म में बनते हैं। अब ये फिगर हमारे पास देखें जिसके ऊपर हमने वन एंड टू राइट किया हुआ है। अच्छा, ये क्या है, हमने जो है एक जो है पहली वाली में नंबर वन, जैसे यहाँ पे वन और टू हमने ऊपर राइट किया हुआ है। ठीक है, वन के अंदर हमने क्या लिया है, पानी के अंदर जो है F E C L three जो है वो डाल दिया है। ठीक है, मिक्स करके इसका हमने क्या बना लिया है, एक्वस सोल्यूशन, जो कि ए क्यू लिखा भी हुआ है ब्रैकेट के अंदर। ठीक है, तो एक्वस सोल्यूशन हमने बना लिया है, जबकि दूसरी जो हमारे पास बॉटल है उसके अंदर हमने एन ए ओ एच यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड का एक्वस सोल्यूशन बना लिया है, यानी कि इसके अंदर हमने पानी डाल के सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है डाल दिया है और उसका एक्वस सोल्यूशन जो है वो बना लिया है। अब हम क्या करते हैं, एक अलग बोतल में, ठीक है, जैसे नीचे नज़र आ रहा है, अलग बोतल के अंदर हमने दोनों ऊपर वाली बोतलों का जो सोल्यूशन है यानी कि F E C L three और N A O H three, N A O H, उन दोनों को इकट्ठा कर दिया है। ठीक है, अब क्या होगा, ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे। ठीक है, ऊपर देखें तो कोई चीज़ आपको नज़र आ रही है, कुछ भी नहीं नज़र आ रहा। It means कि वो एक प्योर सोल्यूशन बन गया है। मुकम्मल तौर पर जो है फेरिक क्लोराइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड आपस में जब पानी के अंदर मिक्स किए गए थे तो जिस तरह आम नमक मिक्स हो जाता है ना, बिल्कुल वैसे ही वो मिक्स हो गए थे, ठीक है, और क्लियर सोल्यूशन बना दिया था। लेकिन नीचे जब ये दोनों मिक्सअप किए गए हैं, ये आपस में रिएक्ट करते हैं, ठीक है, और क्या बन गया नीचे, हम मैंने जो है डॉट्स लगाए हुए हैं जो शो कर रहा है कि नीचे कोई सॉलिड फॉर्म में चीज़ बन गई है, ठीक है, और वो सॉलिड फॉर्म में चीज़ क्या बनी है, F E O H three, ठीक है, फेरिक हाइड्रोक्साइड या आयरन हाइड्रोक्साइड बना हुआ है, ठीक है। तो it means कि प्रेसिपिटेट बेसिकली क्या होते हैं, सॉलिड मटेरियल बन जाता है, ठीक है। तो हम डेफिनेशन से देखते हैं, ऊपर हमारे पास ये डेफिनेशन है, Precipitates are the substances which appear as solid insoluble product in the liquid reaction mixture, ठीक है। प्रेसिपिटेट जो बेसिकली चीज़ें हैं कुछ खास, विच अपीयर एज सॉलिड, ठीक है, और वो सॉलिड फॉर्म में नज़र आती हैं। जैसे अभी हमने यहाँ पे बात की थी कि सॉलिड फॉर्म में कुछ बन गया है, ठीक है, appear as solid, solid form में नज़र आते हैं, इनसॉल्युबल प्रोडक्ट, ठीक है, और वो इनसॉल्युबल फॉर्म में होती हैं, यानी कि वो उसके अंदर यानी कि सोल्यूशन के अंदर हल हुई नहीं होती, ठीक है। In the liquid reaction mixture, liquid reaction mixture यानी कि हमने पहले जो लिए थे वो था फेरिक क्लोराइड का सोल्यूशन पानी के अंदर, सोडियम हाइड्रोक्साइड का सोल्यूशन पानी के अंदर, ठीक है। ये दोनों ही लिक्विड फॉर्म में थे, इनमें कोई चीज़ भी सोल्यूशन में सॉलिड फॉर्म में नहीं मौजूद थी, क्योंकि दोनों, अ, जो है मटेरियल हल हो गए थे पानी के अंदर, तो वो लिक्विड फॉर्म में आ गए थे। अब जब हम इन दोनों को मिक्सअप करते हैं तो सॉलिड फॉर्म में जो मटीरियल बनता है उसको हम प्रेसिपिटेट बोलते हैं, या उर्दू में रसूब कहते हैं, ठीक है। तो हम सिंपली जो डेफिनेशन करेंगे वो क्या करेंगे, प्रेसिपिटेट बेसिकली जब दो लिक्विड रिएक्शन, अ, दो लिक्विड सॉल्यूशन जो है वो आपस में जब मिक्सअप किए जाते हैं और वो रिएक्ट करते हैं तो जो सॉलिड इनसॉल्युबल मटेरियल बनता है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्रेसिपिटेट क्या बना है, F E O H thrice, ठीक है, और इसको ब्रैकेट के अंदर उसने लिखा हुआ है शॉर्ट फॉर्म में पी पी टी, ठीक है, फुल फॉर्म नहीं हम राइट करते, पी पी टी राइट करते हैं, और पी पी टी से क्या मुराद है, प्रेसिपिटेट। और इसके साथ एन ए सी एल जो है वो बनता है, और N A C L aqueous form में है, it means कि ये पानी के अंदर हलशुदा है, ठीक है, ये सॉलिड फॉर्म में नीचे नहीं बनता। तो it means कि यहाँ पर हमारे पास क्या क्या बनेगा, आयरन, अ, हाइड्रोक्साइड और साथ में सोडियम क्लोराइड जो है वो यहाँ पर बनेगा, ठीक है। तो ओवरऑल जो मैं निकालता हूँ नतीजा वो क्या है कि जब हैवी मेटल्स के साथ अल्कलीस यानी कि बेस के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो प्रेसिपिटेट बनाते हैं हाइड्रोक्साइड की फॉर्म में, ठीक है।
और इन प्रेसिपिटेट की डेफिनेशन देन उसने कर दी है कि सॉलिड फॉर्म में, इनसॉल्युबल फॉर्म में जो मटेरियल बनता है जब दो लिक्विड सॉल्यूशंस को आपस में रिएक्ट करवाया जाता है तो जो सॉलिड फॉर्म में आती है वो बेसिकली जो है प्रेसिपिटेट कहलाती है, जैसे कि यहाँ पर F E O H thrice है। नेक्स्ट हमारे पास जो प्रॉपर्टी है नमक की वो है हाइड्रोलाइसिस। हाइड्रोलाइसिस बेसिकली हाइड्रो का मीन होता है पानी, लाइसिस का मीन होता है ब्रेक डाउन, टूट जाना। अभी हम समझेंगे कि हाइड्रोलाइसिस कैसे है। उसके अलावा ब्रैकेट के अंदर मैं राइट किया है अपोजिट टू न्यूट्रलाइजेशन, ठीक है, ये न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस के अपोजिट है, ठीक है। किस तरह से ये भी अभी हम स्टडी करते हैं तो हमें समझ आ जाएगी। The chemical reaction of water with the salt produces an acid and a base and the reaction is called hydrolysis. पहले तो देख लें हाइड्रोलाइसिस कैसे है, ठीक है। इसमें क्या है, हम वाटर को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, और इस प्रोसेस में वाटर टूट के नई चीज़ें जो है वो बना रहा है, ठीक है, तो इसलिए ये हाइड्रोलाइसिस है, ठीक है। तो देख लें क्या है, इस प्रोसेस में वाटर रिएक्ट कर रहा है साल्ट के साथ, ठीक है। तो हाइड्रोलाइसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें वाटर साल्ट के साथ रिएक्ट करके ब्रेक करता है। आम रूटीन में भी हाइड्रोलाइसिस जो है ब्रेक डाउन ऑफ वाटर को ही कहते हैं, पानी के ब्रेक करने को ही हम हाइड्रोलाइसिस जो है वो बोल रहे होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बेसिकली क्या हो रहा है कि वाटर जो है साल्ट के साथ केमिकली रिएक्ट कर रहा है। अब केमिकली रिएक्ट करने से क्या मुराद है, पिछले चैप्टर में अगर आपने मेरी वीडियोस देखी हो और पिछला वर्क प्रिपेयर किया हो तो पिछले चैप्टर में हमने केमिकल रिएक्शंस को स्टडी किया था। केमिकल रिएक्शंस में बेसिकली क्या होता है, कोई नई चीज़ बनती है। फॉर एग्जांपल ये दोनों रिएक्ट करके कोई नई चीज़ जो है, ये दो नई चीज़ें बना रहे हैं, ठीक है, जो कि फ़िज़िकल रिएक्शन और फिज़िकल चेंज के हवाले से बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ है, ठीक है। सेवन क्लास में हमने फिजिकल चेंजेस स्टडी की थी जिसमें कोई नई चीज़ नहीं बनती, केमिकल चेंजेस में हमेशा नई चीज़ें बनती हैं। तो यहाँ पर दो मुख्तलिफ चीज़ों के मिलने से दो नई चीज़ें जो है वो बनी हैं, ठीक है। तो एक तो इंडिकेशन ये होगी। दूसरा है केमिकल रिएक्शन में बेसिकली अरेंजमेंट ऑफ एटम्स होता है, ठीक है, यानी कि एटम्स एक ख़ास तरतीब में मिलते हैं। जैसे इसके अंदर यहाँ पे देखें तो यहाँ पर N A two C O three था, ठीक है, यानी कि दो सोडियम, एक कार्बन और तीन ऑक्सीजन के एटम्स थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो है सोडियम जो है वो एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन के साथ मिल गया है और यहाँ पर जो है कार्बन ऑक्सीजन जो है इस साइड पर आ गई हैं बाकी, ठीक है। इट मीन्स कि एटम्स नए तरीके से तरतीब पाते हैं, ठीक है। तो वाटर का साल्ट के साथ केमिकल रिएक्शन से क्या मुराद है कि वाटर और साल्ट आपस में रिएक्ट करते हैं और केमिकली एक नए तरीके से अरेंज कर जाते हैं, ठीक है। और इस प्रोसेस में जो प्रोडक्ट बनते हैं वो बेसिकली क्या है, एक एसिड है और दूसरा बेस है। जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड एक बेस बना है और H two C O three carbonic acid एक एसिड बना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ओवरऑल क्या नतीजा निकालता हूँ, हाइड्रोलाइसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें पानी नमक के साथ केमिकली रिएक्ट करता है और साथ में एसिड और बेस जो है वो बनता है। अब मैंने हेडिंग में पहले बताया था ये न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस के उलट है, ठीक है। हमने पीछे न्यूट्रलाइजेशन का प्रोसेस स्टडी किया हुआ है जिसमें हमने बात की थी कि न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक बेस एक एसिड के साथ या एक एसिड बेस के साथ रिएक्ट करती है और क्या चीज़ बनाती है, वाटर बनाती है और साथ में साल्ट बनाती है, ठीक है। और यहाँ पे देखें तो क्या है, एक वाटर का मॉलिक्यूल, ठीक है, वाटर के मॉलिक्यूल्स साल्ट के साथ रिएक्ट कर रहे हैं और वो उलट में क्या बना रहे हैं, बेस बना रहे हैं, साथ में एसिड बना रहे हैं। चूँकि ये न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस के उलट था इसलिए मैंने इसकी हेडिंग जो है ये बना दी। नेक्स्ट हमारे पास है uses of salt in industries, यानी कि कारखानों के अंदर, सनतों के अंदर नमकियात का क्या इस्तेमाल होता है, नमक का क्या इस्तेमाल होता है, क्योंकि जो कारखाने हैं, सनतें हैं, उन पर बड़े पैमाने पर हमारे इस्तेमाल की बहुत सी चीज़ें बनाई जाती हैं। तो हम स्टडी करेंगे कि किस तरह से साल्ट हमारे सनतों के लिए भी अहम है। Uses of salts in industries. Firstly हमारे पास सोडियम क्लोराइड है जिसका फार्मूला है N A C L. Sodium chloride is use for the treatment of manufacture of chlorine, hydrochloride, hydrogen chloride, caustic soda, washing soda, sodium hydrogen carbonate, ठीक है। सोडियम क्लोराइड जो कि हम घरों में आम तौर पर नमक इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, कहते हैं कि वो chlorine, hydrogen chloride, caustic soda, washing soda और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है कारखानों के अंदर। अब जो क्लोरीन है, ठीक है, वो बेसिकली मुख्तलिफ जो है जरासीम कुश होती है, सफाई के लिए इस्तेमाल की जाती है। जैसे आजकल जब कोरोना का सीज़न चला, ठीक है, तो क्लोरीन से कहा गया कि इससे जो है आप जो है वो अपना जो मस्जिदें हैं उसको धोएं, ठीक है। तो क्लोरीन बेसिकली जो स्विमिंग पूल्स हैं वहाँ पर पानी को साफ़ करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, जरासीम कुश होती है, ठीक है। Hydro hydrogen chloride A C L hydrochloric acid को बोलते हैं। कास्टिक सोडिया सोडा सोडियम हाइड्रोक्साइड को कहते हैं जो कि एक बेस है, ठीक है। वॉशिंग सोडा कपड़े को धोने के लिए इस्तेमाल होता है N A two C O three और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी हमने कल स्टडी किया था, बेकिंग सोडा।
जो कि बेसिकली ब्रेड को और जो केक्स हैं उसको सॉफ्ट करने के लिए इस्तेमाल होता था, ठीक है। तो मुख्तलिफ़ तरह के केमिकल्स, क्लोरीन, हाइड्रोजन क्लोराइड, मुख्तलिफ़ तरह के केमिकल्स बनाने के लिए हम जो है आम नमक का इस्तेमाल करते हैं। और ये नमक हम जो है समुंदर से भी हासिल करते हैं, क्योरा की जो चट्टानें हैं वहाँ से भी हासिल किया जाता है। दूसरा यूज़ है हमारे पास सोडियम कार्बोनेट का, जिसका फार्मूला जो है N A two C O three है। Is use for softening of hard water and for the manufacture of glass and soap. पहले तो देखें softening of hard water. Seventh class में हमने वाटर का चैप्टर स्टडी किया था, जिसमें हमने बात की थी कि वाटर जो है सॉफ्ट भी हो सकता है और हार्ड भी हो सकता है, ठीक है। अब सॉफ्ट वाटर क्या होता है और हार्ड वाटर क्या होता है? सॉफ्ट वाटर बेसिकली जब इसमें मुख्तलिफ़ तरह के केमिकल्स हैं, ठीक है, नमकियात हैं, जब आम पानी के अंदर, पीने के पानी के अंदर ऐड हो जाती हैं, हल हो जाती हैं, तो वो पानी जो है वो हार्ड हो जाता है, ठीक है। आम रूटीन में जो फ्रेश वाटर हम पानी पीते हैं वो सॉफ्ट वाटर है, ठीक है, लेकिन उसके अंदर कुछ केमिकल्स, कुछ नमकियात ऐड हो जाती हैं तो वो हार्ड हो जाता है। अब दोनों में फ़र्क कैसे हम करते हैं? जो सॉफ्ट वाटर होता है उसके अंदर जब हम साबुन डालते हैं तो वो अच्छे से जाग बनाता है, ठीक है, जबकि हार्ड वाटर के अंदर जब पानी डाला हो जाता है तो ये जो है बहुत ज़्यादा साबुन का इस्तेमाल भी करता है और जाग भी अच्छे से बनाता, बल्कि जो है कट्स यानी कि फुटकियाँ बनाना शुरू कर देता है। जिस तरह से दूध और दही के अंदर फुटकियाँ होती हैं, ठीक है, फुटा हुआ दूध होता है उसके अंदर फुटकियाँ बन जाती हैं, इस तरह की फुटकियाँ बनना शुरू हो जाती हैं जो कि सफाई के लिए, कपड़े धोने के लिए भी अच्छा साबित नहीं होता। हमारे लिए भी नुकसानदेह होता है लेकिन कपड़े धोने के लिए भी अच्छा नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा साबुन फिर इसमें इस्तेमाल होता है। तो सोडियम कार्बोनेट जो है सॉफ्टनिंग को हार्ड वाटर यानी कि हार्ड पानी को सॉफ्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। उसके अलावा manufacture of glass and soap यानी कि साबुन और शीशा, ठीक है, बनाने के लिए, ग्लास बनाने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद हमारे पास पोटाशियम नाइट्रेट है जिसको हम के एन ओ थ्री बोलते हैं। Is use for the preparation of gun powder and fireworks. It is also use as fertilizer, ठीक है। जो पोटाशियम नाइट्रेट जो है preparation of gun powder and fireworks, gun powder यानी कि बारूद जो गन के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, तो वो बनाने के लिए हम जो है पोटाशियम नाइट्रेट का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा फायर वर्क, फायर वर्क बोलते हैं बेसिकली आतिशबाजी को, ठीक है, यानी कि हम जो पटाखे चलाते हैं, शुर्लियाँ चला रहे होते हैं, बम चला रहे होते हैं, अनार चला रहे होते हैं, वो सारे बेसिकली फायर वर्क कहलाता है, ठीक है। तो फायर वर्क के लिए और गन पाउडर बनाने के लिए हम पोटाशियम नाइट्रेट का इस्तेमाल करते हैं कारखानों के अंदर जहाँ पे ये बनाए जाते हैं। उसके अलावा फर्टिलाइज़र्स बनाने के लिए भी इनका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। देन हमारे पास है पोटाश एलम। पोटाश एलम फटकरी को बोलते हैं, जो कि कल भी हमने डिस्कस की थी। Is use for the purification of water in dyeing cloth and for tanning the hides.
फटकरी जो है कहता है कि पानी को साफ़ करने के लिए इस्तेमाल की जाती है कारखानों के अंदर। इसके अलावा जो हमने कल यूज़ किया था वो अपनी बॉडी के हवाले से था, अब अब कारखानों के अंदर हम यूज़ कर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। वाउंड के हवाले से था ना हमारा, प्योरीफिकेशन वाटर का भी था। इसके अलावा डाइंग क्लॉथ यानी कि कपड़ों को रंगने के लिए, ठीक है, दुपट्टे रंगने के लिए जो है हम इसका जो है वो इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। फॉर टैनिंग हाइड्स यानी कि जो खाल है, ठीक है, जानवरों की जो खाल ईदैन पे हासिल की जाती है उसको साफ़ करने के लिए, उस में, उसमें से जो बाल हैं उसकी ऊन है उसको ख़त्म करने के लिए जो है हम पोटाश एलम का इस्तेमाल जो है वो बेसिकली किया जाता है। इसके अलावा copper sulphate is use as fungicide, ये भी एक साल्ट है जो कि फंगीसाइड के तौर पर in calico printing, printing and electroplating, ठीक है। कॉपर सल्फेट यानी कि सी यू एस ओ फोर, ठीक है, ये साल्ट जो है फंगीसाइड के तौर पर इस्तेमाल होता है, यानी कि जो फंजाई है, फफूंदी है, फंगस है, ठीक है, उसको किल करने के लिए, इसको मारने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। कैलिको प्रिंटिंग कपड़ों पर छपाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि आज ख़वातीन जो मुख्तलिफ़ तरह के डिज़ाइंस के कपड़े पहन रही होती है जिन पर छपाई होती है, ये नहीं मैं कह रहा कि उसके ऊपर जो है वो धागे के काम हुआ हो, कढ़ाई हुई हो, बल्कि छपाई जो आम रूटीन में वो नॉर्मल कपड़े पहनती है ख़वातीन, उनके ऊपर जो प्रिंटिंग हुई होती है उसको हम कैलिको प्रिंटिंग बोलते हैं, वो भी कॉपर सल्फेट की मदद से की जाती है। उसके अलावा इलेक्ट्रोप्लेटिंग भी जो है कॉपर सल्फेट की मदद से की जाती है। इलेक्ट्रोप्लेटिंग बेसिकली क्या होती है, इलेक्ट्रो का वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिसिटी के लिए, बिजली के लिए। प्लेटिंग का वर्ड हम इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर कवरिंग के लिए। इसमें क्या होता है, एक आम मेटल के ऊपर कोई ख़ास मेटल जो है उसके ऊपर चढ़ा दी जाती है, ठीक है, यानी कि एक मेटल का दूसरी मेटल के ऊपर कवर कराना जो है उसको हम जो है प्लेटिंग कहते हैं, क्योंकि ये प्रोसेस इलेक्ट्रिसिटी बिजली को इस्तेमाल करके हो रहा होता है, इसलिए हम इसको इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहते हैं। फॉर एग्जांपल जो लोहा है उसको बहुत ज़्यादा जंग लग जाता है, लेकिन जो गोल्ड है, ठीक है, या कोई और मेटल है उस पर कम जंग लगता है, तो हम क्या करते हैं लोहे के ऊपर जो है वो गोल्ड की कवरिंग चढ़ा देते हैं, ठीक है, और इस तरह से इलेक्ट्रोप्लेटेड लोहा हमारे पास हासिल हो जाता है और उसको फिर जंग भी नहीं लगता। It means कि बहुत से फ़ायदे हम इससे हासिल कर सकते हैं। तो कॉपर सल्फेट जो है फंगीसाइड के तौर पर इलेक्ट्रोप्लेटिंग में और कैलिको प्रिंटिंग में इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट हमारे पास relevant short questions, long questions and MCQs, यानी कि जो हमने आज स्टडी किया है उसमें से शॉर्ट क्वेश्चंस कौन से बन सकते हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस कौन से बन सकते हैं, एमसीक्यूज़ कौन से बन सकते हैं। तो ये आपके पास रजिस्टर हो तो आप उसको राइट भी कर लें अपने रजिस्टर के ऊपर।
आपकी स्क्रीन पर जो है क्वेश्चंस नज़र आ रहे हैं। पहला क्वेश्चन है डिफाइन प्रेसिपिटेट। प्रेसिपिटेट की डेफिनेशन करें, पीछे हम कर चुके डेफिनेशन प्रेसिपिटेट क्या होता है। नेक्स्ट है write reaction of carbonates bicarbonate with acid. Carbonates और बाइकार्बोनेट का एसिड के साथ रिएक्शन कैसे होता है वो राइट करें, शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है। Write reaction of heavy metal salts with alkalis. Heavy metals के साथ किस तरह से अल्कलीज के साथ रिएक्ट करते हैं वो बताएं, ठीक है, ये बताना भी है और साथ में जो है वो आपने इसका राइट भी करना है, ठीक है। इसके अलावा सॉरी इक्वेशन भी राइट करनी है, ठीक है, लफ्ज़ी भी बताना है और इक्वेशन भी राइट करनी है। What is hydrolysis, hydrolysis क्या होती है वो बताएं। How salt react chemically with water, नमकियात नमक कैसे जो है पानी के साथ रिएक्ट करता है ये बताएं, ठीक है, यानी कि दोनों जो है एक ही आंसर है इनका। इसके अलावा लॉन्ग क्वेश्चन बन सकता है, राइट प्रॉपर्टीज़ ऑफ साल्ट, पूरा लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है। इसके अलावा write uses of salts in industries, ये पूरा लॉन्ग क्वेश्चन और यही पूरा शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है। इसके अलावा सिंगल फॉर्म में यानी कि एक एक साल्ट का कहकर उसमें से भी शॉर्ट क्वेश्चन जो बना सकता है कि इस साल्ट का यूज़ बताएं, उस साल्ट का यूज़ बताएं, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह से एमसीक्यूज़ हमारे पास डिफरेंट तरह के बन सकते हैं। मसलन कार्बोनेट्स और बाइकार्बोनेट जब रिएक्ट करते हैं एसिड के साथ तो कौन सी गैस रिलीज़ करते हैं, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड कब रिलीज़ होगी, जब साल्ट किसके साथ रिएक्ट करेंगे, या कौन से साल्ट जो है एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करते हैं। बिल्कुल इसी तरह से प्रेसिपिटेट बनाने के लिए कौन से साल्ट जो है इस्तेमाल होते हैं, तो वो हैवी मेटल्स के साल्ट इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। तो कोई प्रेसिपिटेट का फार्मूला भी राइट करते हैं, ठीक है। हाइड्रोलाइसिस में बेसिकली कौन सी दो चीज़ें रिएक्ट करती हैं और कौन सी दो चीज़ें बनती हैं, इस तरह से एमसीक्यू से इसमें से बन सकता है। यूजेस ऑफ साल्ट इंडस्ट्रीज़ में से फॉर एग्जांपल अभी पहले भी मैंने डिस्कस किया कि कोई साल्ट का नाम लेकर कहेगा कि बताएं इसका ये यूज़ जो है इसका है या किसी और का है, ठीक है, या फिर कोई यूज़ लिख कर बोल दे कि ये कौन से साल्ट का जो है वो यूज़ है, ठीक है, इंडस्ट्रियल साल्ट में कौन से साल्ट जो है वो ये जो है वो ये बनाने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो इस तरह के मुख्तलिफ तरह के एमसीक्यू इसमें से बन सकते हैं। Thanks for watching videos students, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। Have a nice day. अल्लाह हाफिज़ एंड जज़ाकल्लाह खैर। और एक अहम चीज़ कि अपना डेली का वर्क डेली लर्न करना है। वर्कशीट आपकी रह गई है तो वो मैं आपको जो है वो सेंड कर दूंगा सुबह इंशाल्लाह, ठीक है। और कंप्लीट वर्क अच्छे से प्रिपेयर करना है, इक्वेशंस को जो है प्रैक्टिस भी करनी है आपने। अल्लाह हाफिज़।